अगर आपने मेरे चानल को आभी तक सब्सक्रेब नहीं के तो इस लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्रेब कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं अफिशल शारुक जी को बहुत दन्यवाद बोदना चाता हूँ ना बड़ा मौका देने के लिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे बहुत आसानी से कैसा हम लोग पासपोर साइज फोटो फोटोशाप से क्रियेट कर सकते हैं इसके लिए हमें फोटोशाप में जाना है उसके बाद हमें फाइल प्लब की करना है क्लिक करने के बाद हमें एक न्यू कामपोजिशन को सेलेक्ट करना है हाइट होना है 1.5 इंच आप जहाँ देख सकते हैं इंचेस पिक्सल है हमें इंचेस को सेलेक्ट करना है उसके बाद हमें हाइट को 2 इंच रखना है इंचेस ही सेलेक्ट करना है रेजल्यूशन होना है 300 उसके बाद पिक्सल और इंच को सेलेक्ट करना है बागी सब वाईसे ही चोड़ दीजे उसके बाद हमें OK पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद हमें फाइल पर फिर से जाना है और आप वहाँ देख सकते प्लेस होता है प्लेस पर क्लिक करके हमरा फोटो को इंपोर्ट करना है import करने के बाद हमें resize करना है फोड़ा कुछ qualche resize कोई आप या देख सकते हैं मेरा photo का white solder आ गया उसके बाद हमें enter पर ख्लिक करना है और edit फर क्लिक करना है वहाँ आप देख सकते define pattern उस पर click कर Brazil करना हे, हमें फिर से पाइल पर click करना है उसके बाद हमें new composition को select करके इस बार हमें width होना है 6 inches और height होना है 4 inches और resolution 300 inches pixels होना है उसके बाद हमें Ctrl A क्लिक करना है और उसके बाद हमें selection tool कोinkle करके एक क्लिक करना है आप यह देख सकते हैं एक dotted line आ गया white page के उपर उसके बाद हमें right click करके फिल पर click करना है और उसके बाद हमें या एक tab होता है उस पर click करके pattern को select करना है और हमारा photo को इधर select करना है और okay करना है बस हो गया हमारा passport size photo हो गया उसको save करने के लिए हमें file पर click करके save और web पर click करना है बस save save पर click करना है और save करना है और आप देख सकते हैं यह final output ऐसा दिखेगा इस वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलते हैं आगली वीडियो में जय हिन